हेलो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही प्यारा सा हैंड purse बनाएंगे। इसके लिए मैंने साढ़े दस इंच लंबा और साढ़े आठ इंच चौड़ा कपड़ा लिया है और हमें दो कलर के कपड़े की स्ट्रिप लेनी है जिसकी चौड़ाई 1.5 इंच है। दोनों को एक साथ रखेंगे और इसकी हम सिलाई लगा लेंगे। आप कलर अपने मनपसंद का ले सकते हैं। सिलाई लगाने के बाद दोनों कपड़ों को अंदर की तरफ फोल्ड करना है। अब इस तरह से मिलाते हुए सिलाई लगा लेंगे। स्ट्रिप बन गई है। अब इसे हम तीन तीन इंच के छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। तीन इंच पर मैंने निशान लगाया है, बाकी को भी इसी साइज़ का कट कर लेंगे। ऐसे लगभग आठ पीस की मुझे ज़रूरत है। आप जिस साइज़ का बनाएंगे उसी साइज़ के हिसाब से आपको दस या बारह या आठ जितने पीस की ज़रूरत होगी आप लगा लगा सकते हैं। अब ये देखिए साढ़े आठ इंच वाली साइड है, वहाँ पे हमें दो इंच पर निशान लगाना है। निशान लगाकर एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब इसे हम कट कर लेंगे। अब यहाँ से जो स्ट्रिप हमने बनाई थी उसको लगाना शुरू करेंगे। तो इस तरह से एक के बाद एक रखते हुए इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। सारी स्ट्रिप की सिलाई हो गई है। ऊपर से तीन इंच पर मैंने एक और लाइन ड्रॉ की थी। इसी लाइन के ऊपर हमें एक बार और सिलाई लगानी है, लेकिन जो स्ट्रिप हमने लगाई है उसको इस तरह से घुमाते हुए ट्विस्ट करते हुए रखेंगे और उसके बाद इस पर सिलाई लगाएंगे। तो सभी स्ट्रिप को इसी तरीके से हमें घुमाते हुए सिलाई करते जाना है। जैसे ऊपर लाल कलर है तो नीचे से वाइट कलर का नज़र आए, तो इसी तरीके से डिज़ाइन बनता जाएगा। तो देखिए सारी स्ट्रिप की सिलाई हो गई है। अब यहाँ पर हम एक कपड़े की स्ट्रिप लेंगे और सिलाई लगा लेंगे।
अब इसे डबल फोल्ड करते हुए हमें सिलाई लगा लेना है तो नीचे की तरफ से पाइपिंग लग जाएगी। अब साढ़े आठ इंच की एक ज़िप हमें लेनी है। ज़िप को कपड़े के ऊपर उल्टा करके रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इस पर हमें किनारे किनारे टॉप स्टिच लगानी है। इस तरह से कपड़े को दबाते हुए किनारे किनारे टॉप स्टिच लगा लेंगे, जिससे ज़िप कपड़े में नहीं फंसेगी। अब जो दूसरा भाग है उसे भी रखेंगे और इसके ऊपर भी सिलाई कर लेंगे और टॉप स्टिच लगा लेंगे। अब एक ज़िप हमें और लेनी है, ये भी साढ़े आठ इंच की है, इसको भी ऊपर रखेंगे और इसके साथ हम एक लाइनिंग का कपड़ा रखेंगे। किसी भी तरह का आप कपड़ा ले सकते हैं पॉकेट के लिए। तो नीचे की तरफ से इस कपड़े को हम फोल्ड कर लेंगे। जहाँ हमने पाइपिंग लगाई है उसी के ठीक ऊपर ऊपर इसकी सिलाई आनी चाहिए और एक सिलाई यहाँ पर हम लगाएंगे, टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो ये देखिए पॉकेट बन गई है। अब जिपर का एक भाग हम खोलेंगे और दूसरे साइड इसे लगाना है, तो इसे उल्टा करके कपड़े के ऊपर रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इसमें भी टॉप स्टिच लगा लेंगे। अब इसमें हम रनर डाल लेंगे और जिप को बंद कर लेंगे। साइड से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी कटिंग कर लेंगे और इसमें अब हम पाइपिंग लगाएंगे। पाइपिंग के लिए कपड़े को पीछे की साइड से रखकर सिलाई करना है। अब इसे की, इसे आगे की तरफ पलट लेंगे और इस तरह से फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे तो पाइपिंग लग जाएगी। दूसरे साइड भी इसी तरीके से पाइपिंग लगा लेनी है। तो देखिए पाइपिंग लगाने के बाद हमारा सुंदर सा purse बनकर तैयार हो गया है। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।